दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। हम देख रहे हैं कि किस तरह से Afghanistan लगातार जल रहा है, एक के बाद एक दहलाने वाली तस्वीरें हमारे सामने आ रही हैं। इन पर हम लगातार नजर बनाए हुए हैं और हमारी चर्चा भी इसी पर चल रही है। आज इस मुद्दे पर हम बात करने जा रहे हैं NewsClick के संपादक प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, क्या हो रहा है? जिस तरह से जो नज़ारा आया, जिस तरह से हमला हुआ, सुसाइड बॉम्बर आया और इतने बड़े पैमाने पे लोग हताहत हुए, अभी कितने आंकड़े हैं वो भी सही सही नहीं आए हैं। Afghanistan किस तरह से हम देखें?
देखिए, Afghanistan में तीन चार दिन पहले से ये बात चल रही थी कि सुसाइड बॉम्बर या ISIS खुरासान जो कह रहे हैं उसकी तरफ से वहाँ पर आतंकवादी हमले हो सकते हैं, और इसीलिए Taliban ने भी कहा था कि आप जल्दी इसको ख़त्म करें और वहाँ भीड़ ना बनाएं, क्योंकि अगर भीड़ वहाँ होगी तो हम इसको इस तब प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे। और अभी भी उनकी कंट्रोल KabulAirport में नहीं है, उन्होंने उसको छोड़ रखा है, उसको Nato के हवाले अभी भी रखने दिया है इकतीस अगस्त तक। तो वहाँ पर जो बाहर जाने के लिए जो इच्छुक है, इनकी संख्या इतना ज़्यादा भीड़ मचा के वहाँ पर है इस वक्त कि उसको संभालना और उसके साथ साथ टेररिस्ट हमला इस तरह के रोकना संभव नहीं है, नहीं कहूँगा बहुत मुश्किल है। और अब देखें, अगर अभी जो फिगर्स हमारे पास आए हैं कि पचासी हताहत हुए हैं, उसमें तेरह अमरीकी सोल्जर्स भी हैं, तो सेना भी है।
सोल्जर्स हैं, सेना है,
तो टारगेट तो एक गेट था जिसके जिससे लोगों को अंदर लिया जा रहा है, एक गेट जिसमें अमेरिका के सोल्जर्स भी थे, लगता है वही टारगेट हुआ है। कितने बम विस्फोट हुआ है नहीं मालूम। दो सुसाइड बॉम्बर की बात हो रही है क्योंकि दो अलग अलग जगह पे इस तरह से हमले हुए हैं। तो लग तो रहा है कि ये प्लान्ड था ISIS खुरासान जो कहते हैं उसकी तरफ से, और इसकी जानकारी अमेरिका और Taliban दोनों के पास थी, क्योंकि अब लग रहा है कि जो विलियम बर्न्स सीआईए के जो डायरेक्टर है वो Taliban से जब मिलने आए थे, लगता है इसकी चर्चा उनमें जारी था। अमेरिका भी कहा है उनके पास ये खबर था कि ये हमला होने वाला है, Taliban ने भी कहा था हमारे पास खबर था, हमने भी अमेरिका को दिया है। तो कौन किसको पहले दिया वो उस पर हम नहीं जाना चाहते, पर दोनों को मालूम था।
लेकिन सब खबर होने के बावजूद ये हमला हमारे सामने हुआ और तुरंत उसकी जिम्मेदारी भी संगठन ने ली?
देखिए, इस तरह की सुसाइड बॉम्बिंग रोकना कहीं भी आसान नहीं है। तो आपको बहुत कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में अगर आप जाएं तो शायद रुक सकता है, पर ज़्यादातर सुसाइड बॉम्बिंग के जो परिणाम होते हैं उसमें लोग हताहत होते हैं, उसको रोकना इतना आसान नहीं है, सभी मानते हैं।
एयरपोर्ट को क्यों निशाने पर लिया, क्या लगता है आपको?
साफ है कि भीड़ है वहाँ पे, नहीं तो काबुल में हर जगह पे इस वक्त जिस जिस तरह की Taliban के नियंत्रण है, इस तरह की भीड़ नहीं है। एक कंट्रोल रहने की वजह से वहाँ पर करना इतना आसान नहीं है। और टारगेट वो दिखाना चाहते हैं अमरीकी सोल्जर्स हैं ISIS खुरासान, और उसको भी दिखाना चा, चाहते हैं कि Taliban जो है साफ सफल नहीं है इसको रोकने में। तो ISIS की दोनों टारगेट है, अमेरिका भी टारगेट है और Taliban भी टारगेट है।
हाँ, ISIS खुरासान ये है क्या और Taliban और इसके साथ अमेरिका के साथ क्या रिश्ते हैं?
देखिए, ISIS खुरासान की तो अगर ओरिजिन ढूंढे तो ISIS में है। तो ISIS जो हम जानते हैं ये शुरू हुआ था इराक और सीरिया में। ये अलकायदा कहिए, इस्लामिक स्टेट कहिए, इसका ऑफशूट कहिए, अलकायदा से टूट के ये लगता है ISIS बना था। पर यह नहीं भूलना चाहिए, जैसे अलकायदा का फॉर्मेशन में अमेरिका के हाथ था, क्योंकि सोवियत यूनियन को उनको हराना था, तो बिन लादेन को Afghanistan में लाए थे यही लोग, समर्थन किए थे, पैसे दिए थे, इनको आर्म्स दिए थे, और उससे उनके ही खिलाफ जरकावी और बिन लादेन दोनों निकला, जो कि अलकायदा के फाउंडर्स हैं।
दोनों में जी।
अगर आप यहाँ जाएं तो ISIS की फाउंडेशन भी देखें तो अलकायदा से अलग हुआ है, सिर्फ इतना ही नहीं, 2012 की इनकी एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट है अमेरिका की जो पब्लिक हो चुकी है, हालांकि काफ़ी चीज़ें उसमें रिडैक्टेड है, कहते हैं ब्लैक इंक में है, तो उसमें साफ कहा था कि ISIS की वहाँ पर फॉर्मेशन होना का संभावना है, और अमेरिका बाद में इनको सीरिया के खिलाफ इस्तेमाल किया था, उसकी सबूत सबके पास है, कोई चोरी छिपी की नहीं है। इनकी जिसको कहते हैं रैट लाइन, स्मगलिंग करके आर्म्स उनको देना, सीआईए उस आर्म्स को प्रोक्योर करना अलग अलग जगह से, लीबिया जब गद्दाफी को गिराया गया उसके बाद लीबिया से लाना, ये सब की सबूत सबके पास है, ओपन है कि इसके सीरिया के खिलाफ इस्तेमाल कतर ने किया था, सऊदी अरेबिया ने किया था, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने किया था, अमेरिका की प्रश्रय उसमें था, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि वो चाहते थे कि असद सरकार गिरे।
Taliban के पीछे भी अमेरिका रहा है, इस संगठन के पीछे भी रहा है, हथियारों की सप्लाई सारी, तो क्या माना जाए कि दोनों अब टकरा रहे हैं?
नहीं, इस पे Taliban के तो अमेरिका के साथ टकराव 2001 में हो ही गया था, तो वो तो अलग हो गए।
जी।
इसके बाद उन्होंने इस तरह से सामना नहीं किया सामना नहीं किया था अमेरिका को उस वक्त भी, बाद में भी एक सीमित रूप से सामना किया था, पर वो धीरे धीरे Afghanistan पर अपना कब्जा बना रहा था, वो तो मालूम है। उन्होंने पहले से कह दिया है, जब उन्होंने टेक ओवर किया और उसके पहले से भी कहा है कि हम बाहरी ताकतों को Afghanistan में इस्तेमाल Afghanistan Afghanistan को इस्तेमाल नहीं करने देंगे, अपने
मतलब अफगान की धरती जो है बाहर हमलों के लिए इस्तेमाल नहीं होनी।
इस्तेमाल नहीं करने देंगे। और ISIS खुरासान के बारे में, ISIS के बारे में पहले से उन्होंने कहा है, इसके साथ कोई हमारे न तो कोई संभावना है इसकी तालमेल की, हम इसको एक दुश्मन के खेमे में डालते हैं और इसके खिलाफ हम लड़ाई करेंगे, इसको हम Afghanistan में पनपने नहीं देंगे। इनका घोषणा ये रह चुका है और साफ है कि ये ऐसी मामूली घोषणा नहीं था, इसमें एक इनकी तात्विक समझ है कि इस्लाम ये सही है या नहीं है उस पर मैं नहीं जा रहा हूँ। तात्विक समझ ये है कि Afghanistan के लिए एक ख़तरा है, ऐसे संगठन यहाँ रहना, उसको यहाँ से निर्मूल करना उनका काम है और वो डिक्लेरेशन वो दे चुके हैं। और इसके साथ साथ अभी साफ है कि वो भी टारगेट थे इस अटैक के। और सही माने में Afghanistan में Taliban के शासन अभी भी उस तरह से जमी नहीं है। अभी तो सिर्फ बीस ही दिन पहले ये तो थे ही नहीं यहाँ पे।
उन्होंने हाँ उन्होंने काबुल पे अपना कब्जा जमाया।
हाँ, वो तो उसका तो बीस दिन भी नहीं हुआ है। तो अगर उस तरह से देखें तो Afghanistan को स्टेबलाइज करने में Taliban को वक्त लगेगा। Taliban अंदरूनी पॉलिसी क्या करेगा, अपने औरतों के प्रति उनकी क्या निगाह होगी, दूसरे मुल्कों के प्रति क्या निगाह होगी, देखने की बात है। पर यह साफ है कि ISIS जैसे फोर्सेस को Afghanistan में वो नहीं चाहते और ये भी साफ है कि दूसरे मुल्कों, पार्श्ववर्ती मुल्कों के साथ एक मित्रता के संबंध वो बनाए रखना चाहते हैं। ईरान के साथ पहले Taliban की काफ़ी बैर संबंध रहे, पर लगता है कि पिछले आठ दस साल में वो सुलझ चुकी है। इस तरह से ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, उनके अंदर काफ़ी ताजिक और उज़्बेक माइनॉरिटीज़ है जो पुश्तून नहीं है।
जी। आ, ये जो हमला है ये इस तरह की घोषणा है कि गृह युद्ध की तरफ Afghanistan बढ़ रहा है और 20 साल जो पूरा अमरीकी शासन रहा वहाँ पर, जिस तरह का दबदबा, जिस तरह की इतने बड़े पैमाने पे फोर्स उपलब्ध थी वहाँ पर, आ, उसके बाद भी इन तमाम ताकतों का इतना वर्चस्व होना कि सीधे सीधे अमेरिका को भी एयरपोर्ट पे ही उन्होंने निशाने पर भी लिया।
देखिए, चार दो सुसाइड बॉम्बर को रोकना और अराजकता देश में फैलना अलग अलग चीज़ें हैं, तो उसको हम जोड़े ना इस तरह से। ये Terrorist Attack है, कहीं भी हो सकता है और वो अगर होता है, अगर भीड़ होगी वहाँ पर लोगों की मौत होगी, लोगों को चोट पहुँचेगी, तो मान के चलना चाहिए। Terrorist Attack रोकना इतना आसान नहीं है, वो अमेरिका बहुत बार फेस कर चुका है, बहुत लोग, बहुत देश मुल्क फेस कर चुके हैं, हम भी उसको फेस कर चुके हैं, तो इसीलिए उस तरह ना जाए। सवाल गृह युद्ध है, दो सुसाइड बॉम्बर से गृह युद्ध नहीं होता। ISIS की इस तरह की ताकत लगता नहीं कि Afghanistan में है। ISIS के खिलाफ Taliban पहले ही कदम उठा चुका है और इसीलिए कोई भी ऐसा जगह नहीं है जहां पर कह सकते ISIS के कब्जे में है, वो लगता नहीं है।
मतलब अभी जो हमने नक्शा देखा था, पिछले प्रोग्राम में भी रखा था, इसमें भी जो हम बात कर रहे हैं, तो अभी Afghanistan में जितना बड़ा इलाका है वो मेजॉरिटी या यूँ कहिए कि तकरीबन सारा का सारा Taliban वर्चस्व वाला ही है।
इस वक्त Panjshir छोड़ के लगता ऐसा ही है, पर इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि ISIS की कहीं इस तरह के गढ़ नहीं है अभी लगता है। तो ISIS डिस्पर्स्ड तरीके से इधर उधर छुटपुट ग्रुप्स हो सकते हैं और Afghanistan बहुत बड़ा मुल्क है, एरिया के वो तो, का अगर आप देखें काफ़ी वहाँ पर पहाड़ी इलाके हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा बसती नहीं है, तो इसीलिए क्या ISIS कुछ जगहों पे है, हो सकता है, पर ISIS खुरासान की कोई बड़ा प्रभाव है ऐसा नहीं है, नहीं है, और न कि कोई ऐसा इलाका है जिसमें वहाँ उनकी प्रेजेंस है।
प्रेजेंस कोई इतना बड़ा।
जहाँ तक हम देख पा रहे हैं यही सही है। हाँ, Panjshir इलाके में आ, कुछ लोगों ने Taliban का मसूद का बेटा, अहमद मसूद का बेटा और भी वाइस प्रेसिडेंट जो थे अमरुल्ला साले, उन्होंने Panjshir को कहा है कि हम यहाँ से लड़ाई करेंगे।
जी।
पर इस वक्त जहाँ तक रिपोर्ट्स हमारे पास है कि वो भी बातचीत कर रहे हैं Taliban के साथ, कैसे इसको निपटाया जाए और कैसे एक यूनिटी सरकार बनाया जाए। और Taliban का कहना यह है इकतीस के बाद हम घोषणा करेंगे, जब तक अमेरिका की ट्रूप्स यहाँ पर है हम अपना सरकार नहीं घोषणा करेंगे, वो जाएंगे इसके बाद अपना घोषणा करेंगे। इसीलिए उन्होंने कहा है इकतीस लास्ट डेट है, इसके बाद आप यहाँ से एयरपोर्ट से भी जाइए।
तो इकतीस के बाद पता चलेगा कि क्या राजनीतिक गठबंधन हो रहे हैं, किस तरह से आगे Afghanistan बढ़ रहा है।
गठबंधन तो होगा, क्या गठबंधन होगा नहीं बता सकते हैं, पर यह साफ है कि टॉक्स जारी है, बातचीत जारी है और इसका एक कम से कम एक इंटरिम सरकार घोषणा करेंगे। अभी छुटपुट से वो करने शुरू कर दिए हैं, गवर्नर काबुल का, यहाँ का, इस तरह से कुछ घोषणाएं हुई है। पर क्या एक पब्लिक फेस इस सरकार का क्या होगा, इंटरिम सरकार कह सकते क्या होगा, उसको देखना पड़ेगा। और उसमें Taliban इसके पूरी कब्जा में रहेगा, इस पर कोई दो राय नहीं, क्योंकि बंदूक उनके हाथ में है।
इस Terrorist Attack से जो पड़ोस के देश हैं Afghanistan के, उन पर क्या आपको लगता है क्या असर पड़ेगा और क्या कुछ समीकरण बन रहा है? वो लोग भी इस तरह के हमलों से तो निश्चित तौर पे उनको लगेगा कि अगर यहाँ बढ़ेगा तो उनका मुल्क और ज़्यादा खुला है।
तो साफ है कि पार्श्ववर्ती देशों की इंटरेस्ट यही है कि Afghanistan में शांति रहे और वो कैसे उस शांति को बरकरार रखा जाए, ऐसे ताकतों को न आने दिया जाए, तो सबके इंटरेस्ट में है। ISIS खुरासान, ISIS अलकायदा, इन तत्वों को वहाँ की कोई भी पार्श्ववर्ती देश नहीं चाहता है।
वहाँ पे उनका प्रेजेंस भी नहीं है।
मुझे तो नहीं लगता है ना कि ISIS खुरासान की कोई बड़ा प्रेजेंस है Afghanistan में। अब कहाँ से आए, क्यों आए, वो अलग बात है, पर यह बात है ज़रूर कि वहाँ पर ख़ास उनकी प्रेजेंस नहीं है। और अभी Taliban की जो इस्लाम के बारे में भी समझ है और इनकी जो इस्लाम के बारे में समझ है, वो भी एक बहस की बात है। मैं उन चीज़ों में जा ही नहीं रहा हूँ।
जी।
साफ है कि Taliban जो घोषणा कर चुका था कि हम इसको काम नहीं काम करने देंगे Afghanistan के अंदर, तो वो अभी भी उनका ये दृष्टिकोण बरकरार है। और ये जो है एक Terrorist Attack है, साफ है कि Taliban भी उसका शिकार है, अब Nato फोर्सेस, अमेरिकन फोर्सेस भी उसका शिकार हुआ है, दोनों शिकार हुआ। भूलिएगा मत, अफगान सबसे ज़्यादा मरे हैं इसमें, पचासी में बहत्तर अफगान है, तेरह अमेरिकन सोल्जर्स है, सबसे ज़्यादा अफगान ही मरे हैं इसमें।
जी। तेरह अमेरिकन सोल्जर।
और Taliban इसके बारे में साफ है कि ऐसे ताकतों को Afghanistan में वो पनपने नहीं देगा।
जी। जी, तो निश्चित तौर पे इस तरह का जो Terrorist Attack है, इससे जो वो हासिल करना चाहते हैं, जिस तरह का खौफ का साया बनाना चाहते हैं, या हो सकता है Afghanistan के भविष्य की रणनीति में कुछ दूसरे ढंग के इंटरवेंशन करने की योजना Terrorist Attack के ज़रिए कर रहे हों। लेकिन Taliban बहुत साफ है कि इकतीस के बाद वो अपना आगे का प्लान बताएगा। तो हम खाली यहाँ बैठकर ये उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले दिन कुछ थोड़ा धुंध हटे, जो जिस तरह का दर्द गुबार है वो थोड़ा सा हटे, इस तरह के टेररिस्ट अटैक्स से बहुत हासिल ना कर पाएँ टेररिस्ट ग्रुप्स, क्योंकि भारत का भी रिश्ता दूर का ही सही, ये सारा का सारा एक ही इलाका है। उम्मीद करते हैं कि अगली चर्चा में जब हम ये करेंगे इस पूरे इलाके पे, क्योंकि नज़र बनाई रखनी बहुत ज़रूरी है, तब तक हो सकता है कि तस्वीर Afghanistan की और आसपास की थोड़ी और साफ हो सके हमारे सामने। शुक्रिया।